बर्फबारी कम, दिल्ली में कोहरा। पहाड़ों पर बर्फबारी की रफ्तार थोड़ी कम हुई तो दिल्ली समेत कई इलाके कोहरे की चपेट में नजर आए। सोमवार की सुबह दिल्ली कोहरे की मोटी चादर से लिपटी नजर आई। दिल्ली के अलावा हरियाणा, चंडीगढ़ और उत्तर प्रदेश के कई इलाकों में घना कोहरा छाया रहा। मौसम विभाग ने आने वाले दिनों में उत्तर प्रदेश, हरियाणा, दिल्ली, चंडीगढ़, बिहार और मध्य प्रदेश में भी तेज हवाएं चलने और कुछ इलाकों में बारिश होने का अनुमान लगाया है। आज है वर्ल्ड कैंसर डे। दुनिया भर में हर साल चार फरवरी को वर्ल्ड कैंसर डे के रूप में मनाया जाता है। कैंसर एक बहुत ही घातक बीमारी है और ये बीमारी व्यक्ति को धीरे धीरे मौत के मुंह में ले जाती है। अनहेल्दी और सुस्त लाइफस्टाइल इस जानलेवा बीमारी का एक अहम कारण है। कई स्टडीज में यह साबित हो चुका है कि हमारे खान पान की आदतें हमें कैंसर से सुरक्षित रखने में अहम भूमिका निभाती हैं। कुंभ मेले में आज दूसरा स्नान। चार फरवरी दो हज़ार उन्नीस को मौनी अमावस्या के दिन यानी आज त्रिवेणी संगम की नगरी प्रयागराज में कुंभ का दूसरा शाही स्नान किया जा रहा है। आज मौनी अमावस्या के दिन कुंभ में आस्था की डुबकी लगाने के लिए लाखों की संख्या में श्रद्धालु पहुंचे। शाही स्नान के लिए कुंभ में सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं। लोगों को किसी भी तरह की परेशानी ना हो, इसके लिए दस अलग अलग जोन बनाए गए हैं। सी बी आई जॉइंट डायरेक्टर को कोलकाता पुलिस ने भेजा समन। लोकसभा चुनाव से ठीक पहले देश में राजनीतिक घटनाक्रम तेजी से बदलता जा रहा है। एक बार फिर इस घटनाक्रम के मुख्य में सी बी आई है। रविवार शाम कोलकाता के पुलिस कमिश्नर राजीव कुमार के घर छापा मारने पहुंची सी बी आई की टीम के अफसरों को कोलकाता की पुलिस ने ही धर लिया। कोलकाता पुलिस और सी बी आई के बीच मामला फंसता जा रहा है। सोमवार दोपहर कोलकाता पुलिस ने सी बी आई के जॉइंट डायरेक्टर पंकज श्रीवास्तव को समन भेजा है। ममता बनर्जी धरने पर, लोकसभा में हंगामा। रविवार शाम कोलकाता के पुलिस कमिश्नर राजीव कुमार के घर छापा मारने पहुंची सी बी आई की टीम के अफसरों को कोलकाता की पुलिस ने ही धर लिया, जिसके बाद से ही मोदी सरकार के विरोध में पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी धरने पर बैठी हैं। ममता बनर्जी धरना स्थल पर बैठकर ही कैबिनेट की बैठक कर रही हैं। यहां पर ही वो लगातार फाइलें साइन कर रही हैं। वहीं दूसरी तरफ विपक्षी नेताओं ने लोकसभा में खूब हंगामा किया और मोदी सरकार पर सी बी आई के दुरुपयोग का आरोप लगाया है। झारखंड की पहली महिला यूनिवर्सिटी का शिलान्यास। झारखंड की प्रथम महिला यूनिवर्सिटी का ऑनलाइन शिलान्यास रविवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया है। वे जम्मू कश्मीर के Sher Kashmir international convention centre Srinagar में थे। जमशेदपुर विमेंस कॉलेज में कार्यक्रम हुआ। यहां सी एम रघुवर दास भी मौजूद थे। जमशेदपुर के सिदगोड़ा में अठारह एकड़ जमीन पर नवासी करोड़ रुपए से भवन बनेगा। इसे दो साल में पूरा किया जाएगा। ओडिशा के किसान मजबूत होंगे स्कॉलरशिप से। किसानों के बच्चों के लिए दी जाने वाली स्कॉलरशिप काफी हद तक शिक्षा के क्षेत्र में बहुत सारी समस्याओं को हल कर देगी। रविवार को ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने ओडिशा में किसानों को आर्थिक रूप से मजबूत करने वाली योजना Kalia for livelihood and income augmentation के तहत एक स्कॉलरशिप की घोषणा की है, जो किसानों के बच्चों की शिक्षा के लिए फायदेमंद साबित होगी।
गूगल मैप की मदद से पहुंचेगी एम्बुलेंस। अब किसी हादसे के बाद एम्बुलेंस को लोकेशन के बारे में बताना जरूरी नहीं होगा। स्वास्थ्य मंत्रालय गूगल और टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर में समझौते के बाद एम्बुलेंस को मौके पर पहुंचना आसान हो गया है। अब गूगल की मदद से टेलीफोन करने वाले की सटीक लोकेशन एम्बुलेंस को पता चल सकेगी। तीन साल बाद पाकिस्तान टी ट्वेंटी सीरीज हारा। दक्षिण अफ्रीका ने वनडे सीरीज जीतने के बाद अब पाकिस्तान को टी ट्वेंटी सीरीज में भी मात दे दी है। बारिश से प्रभावित दूसरे टी ट्वेंटी मैच में रविवार को पाकिस्तान दक्षिण अफ्रीका से सात रन से हार गई। आपको बता दें कि पाकिस्तान की तीन साल बाद किसी द्विपक्षीय सीरीज में हार है। इससे पहले नवंबर दो हज़ार पंद्रह में यू ए ई में पाकिस्तान को इंग्लैंड ने टी ट्वेंटी सीरीज में तीन शून्य से हराया था। वहीं इसके बाद दो हज़ार सोलह में भारत में हुई टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में पाकिस्तान ये टूर्नामेंट नहीं जीत सका था। इसके बाद पाकिस्तान कोई भी टी ट्वेंटी टूर्नामेंट नहीं हारा था। कैंसर को हराकर वापस लौटी सोनाली बेंद्रे। बॉलीवुड की एक्ट्रेस सोनाली बेंद्रे पिछले साल कैंसर की गिरफ्त में आ गई थी। सोनाली ने न्यूयॉर्क में इलाज के दौरान अपने फैंस के साथ ये खबर शेयर की थी, लेकिन अब लगता है कि सोनाली रिकवरी के बाद काम पर लौटने की तैयारी कर चुकी हैं। सोनाली ने अपने Instagram पर लेटेस्ट फोटो के साथ साथ एक इमोशनल पोस्ट अपने फैंस के लिए शेयर की। इस पोस्ट में सोनाली ने बताया कि अब वो काम पर दोबारा वापसी कर चुकी हैं।